दोस्तों Shyam Lal College ये Delhi University से एफिलिएटेड बहुत इंपॉर्टेंट कॉलेज है जिसकी हम आज बात रिव्यू में करने वाले हैं। जी हाँ, मेरा नाम है वरुण और हम बात करते हैं कॉलेज रिव्यूज की, ताकि आपको मिल सके एक अच्छी एजुकेशन और कॉलेज के ऑप्शंस बहुत ज़्यादा, ताकि आपको पूरी जानकारी उस कॉलेज की रहे और आप अपना भविष्य सुनिश्चित कर पाएँ कि कहाँ किस कॉलेज में कौन से कोर्स के लिए हमको जाना है। तो आपको दोस्तों मैं इसको शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि पूरी जानकारी कॉलेज की यही आपको यही मिल पाए। आज हम जो बात कर रहे हैं Shyam Lal College की बात कर रहे हैं, Delhi University से एफिलिएटेड कॉलेज है और इसकी पूरी जानकारी के लिए हमें क्या करना है, हाँ बने रहना है, आखिर तक वीडियो को देखना है ताकि पूरी जानकारी लग जाए और बस आगे की कहानी यहाँ हम स्टार्ट कर लेते हैं। एस्टैब्लिशमेंट की बात करें तो 1964 में एस्टैब्लिश हुआ Shyam Lal College, एक कोएड कॉलेज है। कोएड कॉलेज का मतलब यहाँ पर गर्ल्स और बॉयज दोनों पढ़ते हैं, कहीं कोई समस्या है ही नहीं, ठीक है। पब्लिक कॉलेज है ही, नॉर्थ कैंपस कहलाता है और एफिलिएशन है Delhi University का। लोकेशन की बात करें जीटी रोड शाहदरा न्यू दिल्ली में स्टैब्लिश है। वेबसाइट आपको पता ही है Shyam Lal College है ना, तो S L C dot D U dot A C dot I N ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पूरी जानकारी आपको मिल जाती है। आगे कैंपस एरिया की बात करें तो 7.29 एकड़, 7 एकड़ भी कम नहीं होता भैया, बहुत अच्छा कैंपस है और ये आप देख पा रहे होंगे, फोटो आप देख लीजिएगा। Ranking की बात करें तो एनआईआरएफ की Ranking में 77वें नंबर पर ये रहे हैं 2022 में। साथ ही साथ यहाँ पर इनका जो विजन है वो बहुत अच्छा है, meaningful transformation of learners to responsible citizen, ठीक है। एक्रेडिशन के हिसाब से इन्हें नैक की Ranking बी प्लस मिली है, तो हाँ A A plus plus A A plus A plus plus, इसके बाद बी प्लस आता है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कुछ कमियां तो होती ही हैं। अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो Delhi University के साथ मुझे तो कभी कोई कनेक्टिविटी का इशू लगता नहीं है। जैसा मैं बता चुका हूं कि भाई आपको एक तो मेट्रो का बहुत अच्छा सफ़र है, तो शाहदरा रेड लाइन पर पड़ने वाला है, नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है मेट्रो का। इसके अलावा ओल्ड दिल्ली का आपका वैसे सिंपल रेलवे स्टेशन है और आईजीआई तो है ही इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कोई दिक्कत है नहीं कनेक्टिविटी के लिए। और ऑटो, ऊबर, ओला सारी व्यवस्थाएं वहाँ मौजूद हो जाती हैं। साथ ही साथ एडमिशन की प्रोसेस की बात करें तो आज हमें पता है कि Delhi University CUET को एक्सेप्ट कर रहा है, तो उसके सारे कॉलेजेस जो उससे एफिलिएटेड कॉलेज हैं, सारे Courses के लिए CUET की मेरिट लिस्ट के बेसिस पे आपको मिलेंगे वो कॉलेजेस, तो कहीं दिक्कत नहीं है। CUET 2023 की प्रिपरेशन करना बिल्कुल नहीं भूलना है, तैयारी करते रहो, एग्जाम होगा, तैयारी, ठीक है ना भाई। बहुत बढ़िया स्ट्रैटेजी पे हमने बात कर ली थी, तो वीडियो मिल जाएगी आपको प्लेलिस्ट में, एक बार जाके जरूर देख लीजिएगा वो। और भाई Courses क्या-क्या होते हैं या Shyam Lal College में, तो बीए के Courses हैं, BA honours, eco, economics, English, Hindi, history, political science, इनमें सब ऑनर्स के Courses हैं बीए के। सिंपल बीए प्रोग्राम्स भी हैं। साथ ही साथ BCom honours, simple BCom, chemistry honours, mathematics honours, BSc physical science.
ठीक है। इसके अलावा BSc physical science, chemistry, CS, electronics से कर सकते हैं और एमए मास्टर प्रोग्राम है हिंदी में, ये केवल हिंदी में ही मास्टर प्रोग्राम कराते हैं। तो ये सारे के सारे Courses आपको यहाँ Shyam Lal College में मिल जाते हैं। ये सारी की सारी सीट्स आपको दिख रही हैं कॉलेज में, क्या कैसी सीट्स हैं। जैसे बीए प्रोग्राम की बात करें, सिंपल एक सौ तिरानवे सीटें टोटल हैं, जिसमें अनरिजर्व के लिए अठहत्तर, एससी के लिए तीस, एसटी के लिए चालीस, चौदह, है ना, ओबीसी 52 एंड ईडब्ल्यूएस 19 सीट। ऐसे ही सारे क्राइटेरिया ये आपको यहाँ पे मिल जाएंगे कि कौन से प्रोग्राम के लिए, कौन से कोर्स के लिए, कौन सी कैटेगरी में कितनी सीट है, है कि नहीं। अब Fees की बात कर लेते हैं, वो ज़रूरी है। तो भैया यहाँ पे कुछ और कॉम्बिनेशनल Courses भी हैं उनके लिए कि आप चाहें तो दो Courses कर लें, इकोनॉमिक्स कर लें, पॉलिटिकल साइंस कर लें, तो कॉम्बिनेशनल Courses भी हैं अवेलेबल। यहाँ पे कुछ एक सौ तिरानवे सीट्स हैं टोटल कॉम्बिनेशनल Courses की। फिर post graduation MA in Hindi, Hindi में ही केवल उन्नीस सीटें दी हुई हैं हिंदी के कोर्स के लिए, तो वो आपको देखना है। इसके अलावा Fees स्ट्रक्चर की बात करें तो जो बीए ऑनर्स के प्रोग्राम है, Hindi, English, economics, history, political science, इसके अलावा बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स और बीए इन पॉलिटिकल साइंस, बीस हज़ार पाँच सौ रुपया की Fees है। हाँ, ये वर ईयर वाइज Fees है, याद रखिएगा, annual fee. BSc honours chemistry, mathematics, computer science and botany, इनके लिए भैया चौबीस छः सौ की Fees है। साथ ही साथ आगे बात करें बीएससी फिजिकल साइंस, तो भैया ये इक्कीस छः सौ की Fees है। एमए हिंदी बीस नौ सौ उनहत्तर रुपये टोटल ये, हाँ एमए की बात कर रहे हैं तो ये Fees है। Fees स्ट्रक्चर कोई बहुत बड़ा नहीं है, याद रखो Delhi University में बहुत ज़्यादा Fees नहीं है, इसीलिए सबसे ज़्यादा प्रेफर करने वाली यूनिवर्सिटी जो है भारत की है, सबसे अच्छी टॉपेस्ट यूनिवर्सिटी में दिल्ली का नाम आ जाता है। बहुत अच्छी बात है। आगे बात कर लें इनकी सर्टिफिकेशन Courses की, तो फॉरेन लैंग्वेजेस में जैसे German, Spanish, French, Japanese, Chinese, Korean, ये सारे के सारे सर्टिफिकेशन प्रोग्राम होते हैं। उसके अलावा डिप्लोमा भी होता है फॉरेन लैंग्वेज में, इन्हीं में एडवांस डिप्लोमा भी इन्हीं फॉरेन लैंग्वेजेस में करवाती है। साथ ही साथ ये Fees स्ट्रक्चर रखा है पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार, ये कुछ Fees स्ट्रक्चर है सर्टिफिकेशन Courses का। और भैया master in the stock market BSc institute limited से, या फिर fundamental course of artificial intelligence, machine learning, इन सब में fundamental course of office automation, साथ ही साथ fundamental course of digital and social media. तो ये सारे के सारे एक्स्ट्रा Courses, सर्टिफिकेशन Courses हैं जो यहाँ पे कंडक्ट किए करवा देते हैं। एकेडमिक रिसोर्सेज की बात कर लें तो भैया क्लासरूम्स बहुत अच्छे हैं, जिसमें भैया बाकायदा फुल व्यवस्था है, सेमिनार, कॉन्फ्रेंस हॉल, ये सारी चीज़ों के साथ यहाँ पर आईसीटी बेस्ड हाँ क्लासरूम्स है। लाइब्रेरी फैसिलिटी क्योंकि हर कॉलेज में होनी ही चाहिए, अभी तो बच्चे पढ़ेंगे ना, जी हाँ, तो लाइब्रेरी फैसिलिटी भी अच्छी है। फोटो में आप देख ही पा रहे होंगे, पढ़ाई लिखाई चल रही थी, देखो कितने अच्छे से पढ़ रहे थे लोग, है ना। कॉन्फ्रेंस सेंटर मल्टी पर्पज हॉल है ये, यहाँ पर कॉन्फ्रेंस रूम हो गया या फिर यही हॉल है, हर प्रकार से यहाँ पे यूज़ हो जाता है, इसको कॉन्फ्रेंस के रूम में भी कर सकते हैं, मल्टीपर्पज़ है इसीलिए लिखा हुआ मल्टीपर्पज़ हॉल, कुछ भी कर लो उसमें, ठीक है। फिर भी ये टीचर फैसिलिटेशन सेंटर है जहाँ पर टीचर्स को फैसिलिटेट किया जाता है, बोर्ड रूम की बैठक, मीटिंग, सारी चीज़ें यहाँ हो जाती हैं। ये देख लो भैया, हालांकि इसमें कुछ अंग्रेज लोग भी दिख रहे हैं।
ठीक है, चलिए मेडिकल फैसिलिटी जो हर एक कॉलेज में इंपॉर्टेंट होती है फर्स्ट एड की, तो भैया फर्स्ट एड फैसिलिटी हर जगह है मेडिकल रूम में। और फिर भैया यहाँ पर क्या होता है कि फिजिशियन आते हैं, विजिट करते हैं हर तीन वीक में एक बार, ठीक है। कंप्यूटर सेंटर की बात, मतलब वीक में तीन बार, सॉरी, ठीक है। कंप्यूटर सेंटर भी है क्योंकि भैया यहाँ पे हाँ हम सारे Courses करा रहे हैं ना, कंप्यूटर साइंस वाले भी Courses करवा रहे हैं, तो BSc in computer science, computer application, तो इसलिए ये सारी लैब है, वेल इक्विप्ड है। यहाँ पर यूपीएस कनेक्टिविटी, पावर सप्लाई की एक्स्ट्रा व्यवस्था, सारी चीज़ें साइंस के लिए, क्योंकि साइंस की बहुत सारे Courses ये करवा रहे हैं, चाहे फिजिक फिजिकल साइंस की बात कर लें, फिजिक्स की बात कर लें, तो केमिस्ट्री की बात कर लें, तो साइंस लेबोरेटरीज उनके लिए ज़रूरी हो जाती है जो कि इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ गर्ल्स कॉमन रूम, सिक्योरिटी बिल्कुल होना रू बहुत ज़रूरी है ना यार, गर्ल्स हैं, कोएड कॉलेज है, तो ये सारी ग्रीन इनिशिएटिव में बहुत अच्छा है इनका, rain water harvesting, recycling paper, LED lights और सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, ये सारा का सारा दिल्ली में आजकल लगभग सारे के सारे कॉलेजेस में कोशिश ये की जा रही है कि हमें क्या करना होगा, हम जितना एनवायरनमेंट या इको फ्रेंडली बना पाए अपने कॉलेज को बनाते हैं, तो वही यहाँ पर ग्रीन इनिशिएटिव्स में अच्छा काम इन्होंने किया हुआ है। बेस्ट प्रैक्टिसेस की बात कर लें तो सैप स्वच्छता एक्शन प्लान इन्होंने स्टार्ट किया हुआ है, अडॉप्शन ऑन विलेजेस, गाँवों को भी अडॉप्ट किया हुआ है, assessment and feedback, community outreach programmes वगैरह भी इन्होंने एस्टैब्लिश यहाँ पे करे हुए हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है जिसमें CCTV surveillance system, hundred seater dedicated conference hall, conference hall hundred seater, ठीक है, बोर्ड रूम है, टीचर्स फैसिलिटेशन हमने देख लिया, स्टाफ रूम है, लाइब्रेरी लिफ्ट है, वाईफाई जोन है, पार्किंग जोन है, ये सारी तमाम फैसिलिटी जो है आजकल एक मॉडर्न कॉलेज में अनिवार्य ही है, हर जगह होती ही है, तो ऐसी कोई समस्या की बात नहीं है। फिर भैया बात कर ले new classroom, multipurpose hall, computer labs, STP plant, हाँ sewage treatment plant, covered central stage, amphitheatre. Amphitheatre मतलब खुला वाला थिएटर है ये, हाँ, जहाँ पर बैठ सकते हैं बिल्कुल, और सारी व्यवस्थाएं वहाँ पर गाना बजाना और बच्चे बैठे रहते हैं, पढ़ते रहते हैं और घूमते भी रहते हैं, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा ग्रीन ग्लास, फिर भैया साइंस लैब, ग्रीन कॉरिडोर, सारे ग्रीन इनिशिएटिव इन्होंने करके रखे हुए हैं, और ऑर्गेनिक वेस्ट कंपोजिट मशीन भी है, सीएनजी गैस पाइपलाइन है, रीडिंग रूम है, और ये तमाम फैसिलिटी जो बैंक, एटीएम सब होनी चाहिए वो हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भैया स्टूडेंट यूनियन बनती है, एनसीसी, एनएसएस, स्पोर्ट्स में hockey, kabaddi, baseball, cricket, football, kho kho, chess, S, ये सारी इंडोर आउटडोर फैसिलिटी सारी हैं। साथ ही साथ एकेडमिक सोसाइटीज़ भी हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स की। भैया आर्ट और कल्चर की सोसाइटीज़ हैं बहुत सारी, झरोखा दर्शन नहीं, झरोखा है ना, ये ड्रामेटिक सोसाइटी है, आक्रोश, आक्रोश जो है स्ट्रीट प्ले करती है, इंसिग्निया म्यूजिक बैंड है, है ना, सिनेफोरिया, सिनेफोरिया फिल्म क्लब है, और भैया फाइन आर्ट हो गए, शीर्षास्त्र हो गए, क्विबल हो गए, <clears throat> अरोध्या, और साथ ही साथ स्वरागम, ये सारे के सारे म्यूजिक म्यूजिक सोसाइटीज़ है। अवार्ड्स और प्राइज, बहुत सारे अवार्ड्स एंड प्राइज और स्कॉलरशिप वगैरह भी यहाँ मिलते हैं Shyam Lal College में। तो भैया क्या क्या है जी, हाँ, रोल ऑफ ऑनर, ये सब जो टॉपेस्ट बच्चे होते हैं ना, परफॉर्मर बच्चे, उनके लिए दिया जाता है वर्ल्ड ब्रदरहुड स्कॉलरशिप। ये भैया ये ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करें तो एजुकेशनल स्कॉलरशिप दी जाती है ब्रदरहुड वर्ल्ड लेवल पे, ठीक है। और डॉक्टर राम कुमार मेमोरियल अवार्ड भी दिया जाता है, ओपी सिंह मेरिट प्राइज मिलता है, और भैया Kanchan Nagpal memorial trophies and prizes ये बच्चों को दी जाती हैं अलग अलग क्षेत्र में। श्री सुंदर लाल रोहतगी एंड श्रीमती रूपा रूपवती है, सॉरी रूपवती रोहतगी मेमोरियल प्राइजेस, ये नाम इतना बड़ा हो जाता है समझ में नहीं आता है। राठौर टैक्स एक्सेलेंस प्राइजेस, ठीक है। इसके अलावा Shri Jagdeep Prasad Jain memorial award, Shri R K Sharma memorial award, तो ये सारे के सारे पैसे या स्कॉलरशिप या फंड या प्राइज या अवार्ड दिए जाते हैं बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए अलग अलग जगहों पर। अकोमोडेशन की बात करें तो हाँ, एक समस्या है, वो यही समस्या है कि कोई हॉस्टल नहीं है इस कॉलेज में, आपको आस पड़ोस में पीजी फ्लैट वगैरह लेके रहना पड़ता है, ना गर्ल्स का ना बॉयज़ का, कोई कोई हॉस्टल फैसिलिटी नहीं है। तो आसपास मिल जाते हैं शाहदरा में बहुत सारे पीजी वगैरह मिल जाते हैं, बच्चे वहाँ पे मिल जाएंगे। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज जो लास्ट ईयर का है अठारह एलपीए का इन्होंने दिया हुआ है। मीडियन पैकेज 3.5 जो ऑन एन एवरेज चलता है। Fees भी ऐसे ही है ना यार, हमने बीस बीस हज़ार देखे हैं तो साठ सत्तर हज़ार में आपका प्रोग्राम हो जाएगा। खाना खर्चा पानी वगैरह तीन साल का तीन चार लाख और मिला के तो वही साढ़े तीन चार लाख का आपको टोटल अगर ढंग से आप पढ़ते हैं तो दिल्ली में जाके खर्चा लगने वाला है, और उतना ही आपको मीडियम पैकेज मिलता है। और आपने बहुत अच्छा परफॉर्म कर लिया तो अठारह लाख का आपको हाईएस्ट पैकेज मिल सकता है, उसके आस पड़ोस तो पहुंच ही जाएगा। टॉप रिक्रूटर्स इनके हैं H C L, Genpact, Bajaj, K P Morgan group और टीसीएस। स्टूडेंट प्लेस की बात करें, लास्ट ईयर 414 टोटल स्टूडेंट यहां पर प्लेस हुए थे लास्ट ईयर, तो अच्छा खासा Placement रिकॉर्ड है। अब कौन बच्चा नहीं चाहेगा कि यार Placement अच्छा मिल रहा है तो मेरे को यहाँ एडमिशन ना मिले, है ना। तो भाई सतहत्तरवीं रैंक का ये कॉलेज है ऑल ओवर इंडिया में। रिव्यूज की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, कैंपस कॉलेज का बहुत अच्छा है, गुड एनवायरनमेंट, हाँ भैया एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, नो हॉस्टल फैसिलिटी ये समस्या की बात है, लेकिन यहाँ पर one of the oldest college in D U, बहुत बढ़िया, good facility, sorry faculty and crowd, famous for its fest, मतलब पढ़ाई से ज़्यादा फेस्ट फेस्टिवल ज़्यादा हो रहे हैं, बढ़िया है, अच्छी बात है। अंडररेटेड कॉलेज है, in spite of being good at ranking placement not the first choice for the student. सारी व्यवस्थाएं अच्छे होने के बावजूद भी बच्चों की पहली चॉइस नहीं है, ऐसा बहुत सारे लोग बोल रहे हैं रिव्यूज़ में। तो रिव्यू तो हर जगह अच्छे होते हैं, बच्चों के रिव्यूज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जो यहाँ पढ़े हुए बच्चे हैं उनके ये रिव्यूज़ हैं। तो आपको क्या करना है, हाँ जाओ भैया चेक कर लो official website Shyam Lal college dot D U dot A C dot I N और इसमें पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर ये कॉलेज आपका फेवरेट कॉलेज है तो तैयारी हमें करना है CUET 2023 की, और अपना जो भी कोर्स आप चुनना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। और ऐसी ही पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। वीडियो को लाइक कर लीजिए अगर अच्छी लगी हो तो, और दोस्तों में शेयर करना है, क्यों? क्योंकि भाई दोस्त होते किस लिए, और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि पूरी जानकारी सारे कॉलेजेस के रिव्यूज आपको यहीं इसी चैनल पर मिलने वाले हैं। तो अगले रिव्यू के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.